दोस्तों आज की इस वीडियो में bihar deled के एंट्रेंस एग्जाम में प्रीवियस ईयर पूछे गए इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चंस करने वाले हैं और आप लोग दोस्तों चेक कीजिएगा 20 में से कितने क्वेश्चंस का आंसर आपके सही हुए हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। First question, select the alternative which best express the meaning of the idioms और फ्रेज। ये जो आप फ्रेज देख रहे हैं दोस्तों, लुक डाउन अपॉन, ये क्या अर्थ देता है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों किसी व्यक्ति को नीचा दिखाना, डिसरिस्पेक्ट करना। अब इन चारों में से कौन सा वर्ब सेम मीनिंग देता है, सेम अर्थ रखता है? तो देखिए एडमायर का मतलब तो आपको पता है दोस्तों, प्रशंसा करना, इन्वेस्टिगेट मतलब जांच पड़ताल करना, और परसुएड मतलब किसी को मनाना होता है। अब बचा हमारा regard with, regard with contempt, तो यही है इसका सही आंसर, ठीक है ना, इसका मतलब ही वही होता है डिसरिस्पेक्ट करना। Next question Non-finites verb से पूछा गया है और ये टॉपिक मैंने आपको दो बार करवाया है, याद कीजिए। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट भी आप लोग चेक कर सकते हो। देखिए इस सेंटेंस में आपको बताना है कौन सा वर्ब Non-finites verb है, ठीक है ना। I saw the storm approaching. याद कीजिए दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जो Non-finites verb होते हैं ना, ये हमेशा किसी सेंटेंस में एज अ सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में यूज होगा, कभी भी उस सेंटेंस में मेन वर्ब के रूप में यूज नहीं होता है Non-finites verb का। और Non-finites verb जो है ये दोस्तों कुल तीन प्रकार के होते हैं। देखिए यहां पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं Non-finites verb, देखिए एक होता है इन्फिनेटिव, दूसरा होता है जेरन और तीसरा होता है पार्टिसिपल। अब आप लोग कैसे पहचान सकते हैं कि कौन सा इन्फिनेटिव होता है, कौन सा जेरन होता है, कौन सा पार्टिसिपल होता है? तो ये ऑलरेडी मैंने आपको उस क्लास में बताया था, यहां पर भी आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है ना। तो देखिए अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू प्रीपोजिशन आ जाए तो वो हमारा क्या होता है, वो हमारा इन्फिनेटिव होता है, मतलब Non-finites verb होता है, ठीक है, क्योंकि Non-finites verb के ही प्रकार है। जैसे यहां पर आप लोग पढ़ सकते हो टू राइट, टू राइट इसमें और टू राइट, ये सारे जो है Non-finites verb होते हैं। और Non-finites verb जो है ना कभी भी किसी सेंटेंस के टेंस, सब्जेक्ट नंबर और पर्सन के अकॉर्डिंग अपना रूप नहीं बदलते हैं, ठीक ना, वो सेम अपने ही रूप में रहते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा, ठीक ना। और एज अ ऑब्जेक्ट के रूप में यूज होते हैं या सब्जेक्ट के रूप में। दूसरा होता है दोस्तों हमारा जेरन, मतलब कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगा दीजिए या वर्ब की फोर्थ फॉर्म कह सकते हो, वो होता है हमारा जेरन। अब जेरन पहचानने का क्या तरीका है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए पहले तो ये पता है आपको दोस्तों कि Non-finites verb जो होते हैं वो एज अ सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के रूप में यूज होगा, मेन वर्ब के रूप में नहीं होगा। तो देखिए एज अ ऑब्जेक्ट के रूप में प्लेइंग यूज हुआ है, उसके बाद वॉकिंग यहाँ पर एज अ सब्जेक्ट के रूप में हुआ है। तो देखने में आपको लगेगा, जिनको नहीं पता होगा उससे लगेगा ये वर्ब है यार, वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, लेकिन नहीं, वो जेरन है, ठीक है ना। देख लीजिए आई ही लाइक्स रीडिंग स्टोरीज। अब देखिए रीडिंग जो है ना ये क्या है, ये हमारा जेरन है, मतलब Non-finites verb है। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि यार ये तो मेन वर्ब है, नहीं, लाइक लाइक्स जो है ये मेन वर्ब है, यह जो ऑब्जेक्ट ग्रुप में यूज हुआ है। और तीसरा होता है हमारा पार्टिसिपल। अब इनके भी तीन पार्ट होते हैं, मैंने ऑलरेडी डिटेल में बताया है।
देखिए Non-finites verb के आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन आएंगे, हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन पिछले साल पूछे गए थे। Let him complete the work, इस सेंटेंस को आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो पैसिव वॉइस दोस्तों बहुत ही आसान है। देखिए लेट वाले सेंटेंसेस में क्या होता है ना कि आपको रूल हमारा क्या कहता है कि लेट वाले सेंटेंसेस का अगर हम पैसिव वॉइस बनाते हैं तो सबसे पहले आपको एज अ सब्जेक्ट के रूप में लेट रखना है, ठीक ना, इसे ऑब्जेक्ट में लेकर नहीं जाना है। लेट, अब इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है ना, ऑब्जेक्ट में जो होगा उस, उसको लेट के साथ लगा देना है, मतलब एज अ सब्जेक्ट, लेट से पहले नहीं, लेट के बाद ही रखना है। तो लेट और यहां पर हमारा आ जाएगा ऑब्जेक्ट, ठीक है ना, जो ऑब्जेक्ट होगा ये वाला वो यहां पर आ जाएगा। तो लेट प्लस में ऑब्जेक्ट प्लस में बी, ठीक ना, प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि ये तो आता ही है वर्ब की थर्ड फॉर्म, और उसके बाद बाई करके ये कर देना है, मतलब जो सेंटेंस होगा, क्योंकि आपको पता है लेट के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज होता है। Objective case, nominative case, subjective case क्या होता है ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दिया है, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, ठीक ना। उसके बाद बाई करके हमेशा ऑब्जेक्टिव केस यूज होगा। तो हिम का ऑब्जेक्टिव केस हिम ही होता है। जैसे अगर आपसे पूछा जाए ही का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है तो हिम होता है, लेकिन हिम का तो हिम ही होगा ना, हिम को तो चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। I hope आपको समझ में आया होगा। अब इस रूल के अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिए कौन सा सही है। देखिए लेट, लेट उसके बाद the work, उसके बाद वी आ गया और वर्ब की थर्ड फॉर्म बाई करके हिम, पहला ऑप्शन सही होगा। इसलिए दोस्तों मैंने जो इंपॉर्टेंट टॉपिक था ना ये मैंने आपको पहले करवाया था। बहुत सारे स्टूडेंट वीडियोस नहीं देखते, उन्हें तो लगता है यार ये तो सब सॉरी सिलेबस में है ही नहीं तो ये हम क्यों पढ़ें, लेकिन आपको पता नहीं है आगे की चीजें सीखने के लिए कुछ बेसिक भी हमें पढ़ना होता है। देखिए next question, select the most appropriate option to to change the sentence from direct speech to indirect में आपको चेंज करना है। बहुत ही आसान है और यहाँ पर तो दोस्तों मतलब 50% तो और सॉल्व करके दे भी दिया गया है, बताइए। देखिए सबसे पहले तो आपको अगर रूल भी नहीं पता है ना कि डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करते हैं, तो आप क्या कीजिए ना, पहले तो आप टेंस चेक कीजिए कि कौन सा टेंस में है, ठीक है ना। देखिए आपका जो डायरेक्ट स्पीच है ये he said to me, उसने मुझसे कहा, ये पास्ट इंडेफिनिट का है, ठीक है ना। और उसके बाद आप देखेंगे तो इन्वर्टेड कोमा में ये जो आप देख रहे हैं do you like like the book, ये प्रेजेंट में है। तो आपको पता है दोस्तों जब एक सेंटेंस पास्ट में होगा तो दूसरा भी पास्ट में ही होगा, और अगर हमारा डायरेक्ट स्पीच पास्ट में है तो इनडायरेक्ट स्पीच भी हमारा पास्ट में होगा, ठीक है ना। तो उसने मुझसे कहा, he said to me do you like, अब यहां पर एक चीज नोटिस कीजिए, ये जो सेंटेंस है ना do you like the book, ये क्वेश्चन मार्क में है, ठीक ना, मतलब यहां पर पूछ रहा है तो ही आस्क लगाएंगे, क्यों? क्योंकि यहां पर पूछा जा रहा है, ठीक ना, कि क्या तुम, क्या तुम्हें यह बुक पसंद है या क्या तुम यह बुक पसंद करते हो, दोनों अर्थ रखता है, तो ही आस्क होगा, ठीक ना, क्योंकि उनसे, उन्होंने मुझसे पूछा, एज अ क्वेश्चन मार्क आप देख सकते हो, ही आस्क। अब किससे पूछा, किससे पूछा, तो मी, मुझसे पूछा, ठीक ना, ही आस्क मी, Do you like the book, if, अब इफ यहां पर क्यों आया दोस्तों समझिएगा। देखिए इफ का यूज यहां पर एज अ क्या के रूप में किया गया है, ठीक ना। तो he asked me if I, अब ये जो है ना ये भी पास्ट में हो जाएगा, डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो इनडायरेक्ट वाला जो पास्ट वाला, पास्ट वाला जो सेंटेंस होगा, मतलब पहले वाला, वो दूसरा वाला भी पास्ट में होगा, ठीक ना। तो यहां पर इफ आई लाइक्ड होगा, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मैं आपको करवा दूंगा direct indirect speech. Next question, select the alternative which best express the meaning of the idioms and phrase. दो क्वेश्चन आते हैं इसके। देखिए अकॉर्डिंग टू का सही होगा, मतलब अकॉर्डिंग टू का मतलब होता है के अनुसार, एज स्टेटेड बाय होगा, ठीक है ना, इसका मीनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये मेरा कराया हुआ क्वेश्चन है कंडीशनल सेंटेंसेस से, मैंने आपको बता दिया है ना रूल क्या है इसमें, और रूल मैंने अच्छे से समझाया दोस्तों, आप देख लीजिए इंग्लिश की वीडियो। देखिए he will not be slim, he will not be slim का मतलब होता है ओवरवेट होना, तो वह मोटा नहीं होगा अगर वह मतलब जंक फूड खाना नहीं बंद करेगा तो, ठीक ना। तो मैंने आपको रूल दिखा देता हूं, मैं आपको याद कीजिए दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाया था, करवाया था ना। तो देखिए मैंने, मैंने रूल आपको क्या बताया था कि जब दोस्तों देखिए व्हेन ही, ये छोड़िए आप यहां देखिए, if, when, unless, until, before, as soon as, as long as, in case से शुरू होने वाला क्लॉज में सिंपल प्रेजेंट का प्रयोग होता है, मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस का प्रयोग होता है, तथा मेन क्लॉज में फ्यूचर टेंस का प्रयोग होता है। देखिए अगर दोस्तों दो सेंटेंस, ठीक है ना, दो सेंटेंस आपस में कनेक्ट हो और एक सेंटेंस मतलब कह सकते हो दो क्लॉज, दो उपवाक्य अगर एक साथ कनेक्ट हो, ठीक है ना, और अगर जो मेन क्लॉज होगा, मेन क्लॉज जो होगा ना वो बिना unless, until, before, as soon as, if, when से स्टार्ट होगा, मतलब उससे पहले ये नहीं लगा होगा। और जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होगा ना वो ये सबऑर्डिनेट क्लॉज है, जैसे जो if, unless, until, before, as soon से जो स्टार्ट होगा वो हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज होगा। तो उसमें जो है ना प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज होता है, ठीक ना। पढ़ लीजिए यहां पर क्या कहा गया है। देखिए शुरू होने वाला क्लॉज में सिंपल प्रेजेंट का प्रयोग होगा, इसे हम जो है सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं, उसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग होगा, लेकिन मेन क्लॉज जो है वो फ्यूचर टेंस में होगा, ठीक है ना। देखिए तो अब आपको पता चल गया दोस्तों हमारा रूल क्या कहता है कि अगर दो सेंटेंस आपस में कनेक्ट हो, ठीक ना, और अगर सॉरी दो क्लॉज आपस में कनेक्ट हो और पहले किसी दोनों में से कोई एक क्लॉज अगर if, when, as soon as, until, unless इनसे स्टार्ट हो, तो वो वाला जो होगा ना सबऑर्डिनेट क्लॉज वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होगा, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा और मेन जो है वो फ्यूचर में होगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, देखिए ये भी नहीं होगा, नहीं, उसके बाद ये भी नहीं होगा। अब सी और बी में से हमें डिसाइड करना है। तो देखिए पहले तो आप ये चेक कीजिए कि यहाँ पर जो है ना ही यूज होगा। देखिए ना, he will not be slim if he, अब ही के साथ आपको पता है दोस्तों क्या आता है, ही के साथ आपको पता है ना हम सिंगुलर वर्ब का यूज करते हैं, तो सिंगुलर डू होता है, डू होता है या डज होता है, याद कीजिए डज होता है ना, तो ही के साथ डज नोट आएगा। देखिए कितना ज्यादा आपका ग्रामर चेक किया जा रहा है, यहाँ पर आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी चेक किया जा रहा है कि क्या आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का नॉलेज है या नहीं, और ये भी टॉपिक मैंने आपको करवाया है, देख लीजिएगा। सिलेबस चेंज नहीं हुआ है पिछले दो साल से, तो आप पिछली वीडियो भी देख सकते हो पिछले साल के। अब दोस्तों कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर डू और डज इसमें क्या अंतर है, आखिर डज कैसे ये सिंगुलर वर्ब हुआ। तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था ना कि वर्ब में हम एस या ई एस या आई ई एस लगाकर उसे सिंगुलर बनाते हैं, और जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो होता है ना, जो आपके पास ट्रांसलेशन की बुक होगी, लास्ट के पेजेस जब आप ओपन करेंगे तो वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म दे रखा होता है वो ऑलरेडी प्लूरल होता है, तो डू के साथ आप ई एस लगाकर उसे सिंगुलर बनाएंगे, और ही जो है थर्ड पर्सन का सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो उसके साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब ही यूज होगा, तभी हमारा वर्ब मतलब तभी हमारा सेंटेंस सही होगा as a subject verb agreement. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही ज्यादा आसान है। अगर आपको यह भी पता है ना कि यस्टरडे को इनडायरेक्ट स्पीच में क्या किसमें चेंज किया जाता है, तो भी आप आंसर बता दोगे। देखिए यस्टरडे का जो है ना इनडायरेक्ट स्पीच में द डे बिफोर होता है, तो ये आंसर हो हो गया क्योंकि किसी में है ही नहीं। अब देखिए मैं आपको इसको डिटेल में बताता हूं। रीता सेड, रीता ने कही, I had a headache yesterday, मुझे कल जो है मतलब सर में दर्द था। तो यहां पर आप देखिए दोस्तों दर्द किससे था, हेडेक किससे था, रीता को। तो रीता के लिए जो हम यूज करेंगे प्रोनाउन वो क्या करेंगे, यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर दोस्तों हम करेंगे सी, यहां पर हम आई नहीं करेंगे क्योंकि मुझे नहीं है, उसकी भाषा को हमें अपने तरह से बोलना है। मान लीजिए आप रिपोर्टर हैं, आप किसी ने जो है कुछ स्पीच दिया कोई लीडर ने, उसकी बात को आपको अपने भाषा में जनता के सामने प्रस्तुत करना है। तो जैसे मान लीजिए कोई लीडर है राहुल गांधी, मोदी जी, तो उसकी, उसके लिए आप कौन सा यूज करोगे, उसके लिए आप ही यूज करोगे, उसने कहा, ठीक है ना। तो वही है रीता ने कही, तो रीता के लिए हम सी यूज करेंगे, सी, ठीक ना। अब देखिए ये जो सेंटेंस है ये पास्ट में है, तो यहाँ पर हमारा इनडायरेक्ट जो होगा ये भी पा-, पास्ट में ही होगा, डायरेक्ट अगर पास्ट में है तो इनडायरेक्ट भी पास्ट में होगा। रीता टोल्ड, रीता ने मुझे बताई कि she had a headache the day before, ठीक है ना। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। मैं आपको करवा दूंगा, दो क्वेश्चन आते हैं, लिख लीजिएगा। I will not invite Ravi to the study group discussion because he talks too much. अब यहां पर कौन सा आएगा, देखिए ये जो आप देख रहे हैं ना ये सारे कंजक्शन है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया दोस्तों, conjunction, preposition, Non-finites verb, idioms and phrase. उसके बाद दोस्तों कंडीशनल सेंटेंस और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, यही पांच छह टॉपिक है जिससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। तो यहाँ पर पहले आप ये देखिए, इसको हिंदी में ट्रांसलेट कीजिए, ठीक ना। I will not invite Ravi, मैं रवि को जो है इनवाइट नहीं करूंगा to the study group discussion के लिए, क्योंकि ही टॉक्स टू मच, वो बहुत ज्यादा मतलब बातें करता है। अब यहाँ पर my friend don't like him, हो सकता है इसीलिए, हो सकता है मेरा फ्रेंड जो है उन्हें पसंद नहीं करता, तो अब इसलिए या फिर इस वजह से, ये भी तो आ सकता है ना। तो फिर यहाँ पर हम क्या यूज करें, देखिए ऑल्दो का मतलब होता है हालांकि, ठीक ना, और हाउएवर मतलब होता है फिर भी, ठीक ना, और इंस्पाइट ऑफ मतलब होता है के बावजूद, और फर्दर मोर मतलब होता है जैसे कोई आप बात बोल रहे हैं तो उसी के साथ आगे वाले सेंटेंस को पूरा करने के लिए फर्दर मोर का यूज किया जाता है। तो यहां पर जो है ना फर्दर मोर का यूज होगा, ठीक ना, क्योंकि हाउएवर, ऑल्दो और इंस्पाइट इंस्पाइट ऑफ जो है ना, ये क्या, ये विपरीत अर्थ दे रहा है, मतलब ये अर्थ दे रहा है ना, फिर भी ये अर्थ दे रहा है, तो फिर भी तो यहां पर नहीं होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा option B. Next question, fill in the blanks with suitable option. I will not invite Ravi to the study group discussion because he talks too much. My friend don't like him. अब आपको बताना है दोस्तों डैश के स्थान पर इनमें से कौन सा कंजक्शन यूज होगा। देख लीजिए कंजक्शन से आपके क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। देखिए ऑल्दो का मतलब होता है हालांकि, ठीक है ना, हाउएवर का मतलब होता है दोस्तों फिर भी, या हाउएवर का यूज जो है ना एज अ बट के रूप में किया जाता है, लेकिन के अर्थ में भी। इंस्पाइट ऑफ का मतलब होता है के बावजूद, और फर्दर मोर का मतलब होता है ना के अतिरिक्त और भी के लिए यूज किया जाता है, भी, ठीक है ना। अब इसे हिंदी में आप ट्रांसलेट कीजिए, I will not invite Ravi to the study group discussion, मैं जो है रवि को स्टडी ग्रुप डिस्कशन के लिए इनवाइट नहीं करूंगा क्योंकि वह बहुत बातें करता है, ठीक है ना। और यहां पर अगर हम फर्दर मोर लगाएं, furthermore my friend don't like him, तो इसका मतलब ये है कि हमारे फ्रेंड भी जो है उसे पसंद नहीं करता, ठीक है ना। तो हो सकता है यहाँ पर फर्दर मोर ही यूज हो, और के अतिरिक्त के रूप में भी फर्दर मोर का यूज होता है। दो सेंटेंस में आगे के सेंटेंस वाक्य को पूरा करने के लिए फर्दर मोर का यूज किया जाता है, तो यहाँ पर यही यूज होगा, क्योंकि आप देख सकते हो इन तीनों में से तो यूज होगा नहीं कोई। देखिए next question, please go there dash it is getting late, कृपया वहां जाइए या जाओ, लेट हो रही है, ठीक ना। अब देखिए दो इंडिपेंडेंट क्लॉज को, ठीक ना, दो स्वतंत्र उपवाक्य कह सकते हो, दो स्वतंत्र उपवाक्य को आपस में कनेक्ट करने के लिए दोस्तों हम कौन से कंजक्शन का यूज करते हैं, व्हाट का यूज करते हैं, एंड का यूज करते हैं, और भी कई सारे कंजक्शन जैसे एज वेल एज हो गया। लेकिन यहां पर आपको पंक्चुएशन मार्क्स यूज करना है। देख लीजिए ये टॉपिक आपके सिलेबस में भी दिया गया और क्वेश्चन भी आया है, तो कौन सा यूज करेंगे। देखिए पहला तो होगा नहीं क्वेश्चन मार्क, दूसरा एक्सप्ला सॉरी ये मैं क्या कह रहा हूं, exclamation marks, exclamation mark use होगा नहीं, आश्चर्य के वाक्यों के लिए एक्सक्लेमेशन मार्क्स का यूज होता है, नहीं होगा। फुल स्टॉप होगा नहीं क्योंकि लास्ट में होता है जब सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पर सेमी कोलोन का यूज होगा। दो इंडिपेंडेंट, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट दो जो है स्वतंत्र वाक्यों को कनेक्ट करने के लिए सेमी कोलोन का यूज किया जाता है, ठीक ना। Select the past perfect continuous tense from of the sentence. ये वाला जो आप सेंटेंस देख रहे हैं, the children played in the park throughout the evening, इसका पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आपको इनमें से बताना है। देखिए ये जो सेंटेंस है ये दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट का है, ठीक ना, सिंपल पास्ट का। और इसको अगर आप हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो क्या अर्थ दे रहे हैं, बच्चे जो है पूरे शाम पार्क में खेलते थे या खेलते रहते थे, ठीक ना, थे का अर्थ आएगा। उसके बाद इसको अगर हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में चेंज करेंगे तो हमारा रूल क्या है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का, सब्जेक्ट हैड बीन, ठीक है ना, हैड बीन, उसके बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म प्लस में ऑब्जेक्ट। फर्स्ट ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ये क्वेश्चन दोस्तों आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछा गया है, ये टॉपिक ऑलरेडी मैंने आपको करवा रखा है। देखिए दिस न्यूज, अब न्यूज क्या है दोस्तों, न्यूज कुछ स्टूडेंट को देखने में लगेगा कि यार ये न्यूज इसके साथ एस लगा हुआ है तो ये तो प्लूरल हो गया, तो इसके साथ हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज कर लेंगे, लेकिन गलत हो जाएगा क्योंकि न्यूज जो है ना देखने में लगेगा आपको ये प्लूरल वर्ब मतलब कि वर्ड है, लेकिन होता है ये सिंगुलर है, ठीक है ना, क्योंकि न्यूज का फुल फॉर्म होता है north east east west south होता है ना। अब इससे पहले दोस्तों दिस लगा है तो आप दिस से भी तो पहचान सकते हो ना कि यार दिस किसके पहले लगा होगा, दिस कोई सिंगुलर नॉन के पहले ही लगा होगा उसको डिनोट करने के लिए, ठीक ना। और दिस यहाँ पर एडजेक्टिव है, नॉन या प्रोनाउन को पॉइंट आउट करने वाले ऐसे वर्ड जो उनको पॉइंट आउट करता है वो हमारा डेमोन्स्ट्रेटिव क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, दिस एडजेक्टिव है। तो यहाँ पर कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा, यहाँ पर इज होगा। अब आप लोग कहेंगे हैज क्यों नहीं यूज होगा, तो हैज किस लिए यूज होगा, यहाँ पर हैज के बाद आपको पता है हमेशा हैज के बाद बाद दोस्तों कोई मेन वर्ब का यूज होता है, मेन वर्ब तो है नहीं, और हैज का अर्थ होता है पास रखने के लिए। तो this news has no true, कुछ अर्थ आ रहा है नहीं आ रहा है ना, खुद देख सकते हो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कंडीशनल सेंटेंसेस से पूछे गए हैं, टोटल दो क्वेश्चन हो गए, ठीक ना। चलिए इसे हम हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। If I were an astronaut, मतलब यहाँ पर कल्पना कर रहे हैं क्योंकि कंडीशनल सेंटेंसेस में कल्पना ही होता है। अगर मैं एस्ट्रोनॉट होता तो मैं क्या करता, I dash at the star all the time. अब देखिए यहां पर कौन सा वर्ब आएगा, कौन सा हेल्पिंग वर्ब आएगा, ये आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों आप जो है ना इस तरीके से समझ सकते हो कि अगर देखिए इफ वेन इससे स्टार्ट होने वाला जो भी सेंटेंस हो, जो भी क्लॉज हो, उसका टेंस आपको चेक करना है। देखिए ये पास्ट में है, ठीक है ना, इसके साथ वर लगा हुआ है, तो फिर उसके बाद वाला जो हमारा जो क्लॉज होगा वो भी पास्ट में ही होगा। वहां पर जो रूल था कि अगर if when as soon as until unless, इससे अगर कोई सेंटेंस क्लॉज स्टार्ट होता है, अगर वो प्रेजेंट में है तो वो तो फ्यूचर में होगा मेन क्लॉज, लेकिन यहां पर अगर ये पास्ट में है तो वो भी पास्ट में होगा। तो देखिए विल तो होगा नहीं, क्यों नहीं होगा बताऊंगा, ना ही लुक होगा, ठीक ना। उसके बाद विल लुक भी नहीं होगा, वुड लुक होगा, विल का पास्ट होगा, अगर मैं एस्ट्रोनॉट होता तो मैं जो है स्टार को ऑल द टाइम देखता रहता, ठीक है ना। तो विल का पास्ट वुड होगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए बताना है आपको, एक होता है दोस्तों सेमी कोलोन और ये है कोलोन, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। सेमी कोलोन का साइन क्या था आपको मैं यहाँ पर शो कर देता हूं। देखिए ये है सेमी कोलोन, ऐसे बिंदु होगा और इस तरीके से आपका ये होगा कॉमा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा आसान है, अगर आप ध्यान से समझेंगे ना तो इस क्वेश्चन का आंसर आप इजीली बता सकते हो। Desktop computers are cheaper and more reliable than laptops. यहां पर अगर आप इसका हिंदी करेंगे तो क्या अर्थ आ रहा है, जो डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं ना, ये लैपटॉप के मुकाबले, ठीक ना, कंपैरिजन किया जा रहा है, लैपटॉप के मुकाबले बहुत ज्यादा सस्ता होते हैं और रिलायबल भी होते हैं, विश्वसनीय भी होते हैं। और साथ ही साथ, मतलब देखिए अर्थ आ रहा है ना, साथ ही साथ दे लास्ट लॉन्गर और टिकाऊ भी होते हैं। मतलब लैपटॉप के मुकाबले कंप्यूटर को बोला जा रहा है कि कंप्यूटर जो है टिकाऊ भी होते हैं, सस्ता तो होते ही, रिलायबल तो होते ही है, और साथ ही साथ तो देखिए जब हम कहीं पर एज ए एडवांटेज बताने के लिए सेंटेंस के बाद सेंटेंस जोड़े जाते हैं तो वहां पर हम क्या यूज करते हैं, एंड का यूज करते हैं दोस्तों। और साथ ही साथ जो है ना उसमें हम फर्दर मोर का भी यूज करते हैं। फर्दर मोर मतलब आगे के वाक्यों को जोड़ने के लिए। अब फर्दर मोर का हिंदी में अर्थ होता है के अतिरिक्त भी, ठीक ना, तो इससे अर्थ आ रहा है के अतिरिक्त दे लास्ट लॉन्गर, और साथ ही साथ भी यूज कर सकते हो के अलावा, और वे टिकाऊ भी होते हैं, के अलावा के अर्थ में भी होता है, वे टिकाऊ भी होते हैं, भी का अर्थ आ रहा है, फर्दर मोर का हिंदी मीनिंग भी होता है। तो आपको अगर हिंदी मीनिंग पता है ना तो भी आप बता सकते हैं। Select the alternative which best express the meaning of the idioms और फ्रेज। देखिए ये जो आप फ्रेज देख रहे हैं, ठीक ना, ये मुहावरा कह सकते हो आइडम्स। ए नाइन डेज वंडर, आपने एक कहावत सुने होंगे, चार दिन की चांदनी, तो वही है उसका मतलब। ए नाइन डेज वंडर का मतलब वही है। अब इनमें से कौन सा सेम अर्थ देता है, तो देखिए a short lived sensation, sensation मतलब होता है सनसनी, सनसनी खेज खबर आपने सुने होंगे, तो यही है, मतलब कुछ दिन रहा, मतलब सेंसेशन मतलब एक होता है स्टारडम, सनसनी खेज, तो वही कुछ दिन का स्टारडम, ठीक ना, वो कह सकते हो आप। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछा गया है और ये क्वेश्चन मैंने करवाया है। अब आप लोग कहेंगे कि सर आपके पास क्या प्रूफ है, हमें शो कीजिए, देख लीजिए। और देखिए मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, bihar deled के एंट्रेंस एग्जाम में पिछले साल जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे ना, सारा का सारा लूसेंट की जनरल इंग्लिश की बुक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। और देखिए ये जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये आपको पेड कोर्स बेचने वाला आपको नहीं बताएगा, क्योंकि जब वो बता ही देगा, जब आप खुद ही पढ़ लोगे तो फिर उसका पेड कोर्स कैसे बिकेगा। तो इसलिए मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, प्लीज पांच छह टॉपिक जो मैंने आपको बताया है उसे अगर आपके पास लूसेंट की बुक है, अगर आप खरीद सकते हो, एक सौ अस्सी दो सौ का पड़ेगा, तो जरूर आप खरीद लेना दोस्तों, और पांच छह टॉपिक आप कर लेना, बीस में से बीस नंबर आपके पक्के हैं। देख लीजिए, देखिए each of, either of, neither of के बाद हमेशा प्लूरल नॉन और प्लूरल प्रोनाउन का यूज किया जाता है, लेकिन जो वर्ब यूज किया जाता है ना वो सिंगुलर। देख लीजिए देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पर सिंगुलर मेन वर्ब या सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का यूज होता है, देख सकते हो आप लोग। अब देखिए एक चीज तो हमें कंफर्म हो गया कि इसके बाद जो मेन वर्ब या हेल्पिंग वर्ब जो यूज होगा ये हमारा सिंगुलर होगा। तो सिंगुलर कौन सा है चेक कर लेते हैं। वॉज हमारा सिंगुलर है और देखिए वॉज ही खाली सिंगुलर है, बाकी तो आर प्लूरल है, वर्ब प्लूरल है और हैव भी प्लूरल है, है कि नहीं? तो डी होगा ऑप्शन। देख लीजिए इतना आसान है। इस वाले रूल से आपके एग्जाम में पिछले साल क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब क्या पता दोस्तों अगले साल जो है, इस साल जो है, इस वाले रूल से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, लूसेंट से ये क्वेश्चन उठा कर दे दिया जाए, तो फिर आप क्या करोगे? तो देखिए ईच एवरी आयदा नायदा के बाद अगर ऑफ ना आए तो ध्यान रखिएगा, अगर ऑफ ना आए तो हमेशा नॉन और प्रोनाउन हमेशा सिंगुलर यूज होगा, और इसके साथ जो सिंगुलर, इसके साथ जो वर्ब यूज होगा ना वो भी सिंगुलर ही होगा। देख लीजिए, तो यही है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल, थोड़ा सा चेंज से पूरा फॉर्मेट ही बदल जाता है। ये भी पढ़ लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछा गया है, मतलब 3 से 4 क्वेश्चन सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से आ रहे हैं। देख लीजिए ए पेयर ऑफ सीजर, अब इसके साथ ही दोस्तों हेल्पिंग वर्ब या जो मेन वर्ब यूज होगा ना वो भी सिंगुलर यूज होगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर ए पेयर ऑफ का यूज नहीं किया जाता ना, ओनली सीजर का यूज किया जाता, तो वहां पर सीजर के बाद हम हमेशा जो है प्लूरल हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब का यूज करते हैं। लेकिन अगर ए पेयर ऑफ आ जाए ना और उसके साथ आपको बाद उसके साथ आपको देखने को मिलेगा प्लूरल नॉन का यूज देखने को मिलेगा, लेकिन वही यूज होगा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब। तो कौन सा है सिंगुलर? देख लीजिए यहाँ पर जो सिंगुलर हमारा वॉज है, बाकी तो सारा प्लूरल है। अब सोचिए दोस्तों क्वेश्चन इतना ही आसान होता तो फिर ये तो क्वेश्चन फोर्थ फिफ्थ क्लास के बच्चे कर लेते, अगर प्लूरल वर्ब ही लगाना होता तो। तो यही तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है, जहां आपका डीपली नॉलेज चेक किया जा रहा है कि आता है ग्रामर आपको या नहीं। और देखिए ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन प्रीपोजिशन टॉपिक से जो है ना लूसेंट की जो बुक है उससे हूबहू उठा कर दे दिया गया है, हूबहू। और अगर आपको ट्रस्ट नहीं है ना, देखिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जो है उसका फोटो भी जो है स्क्रीनशॉट शो कर दूंगा, तो आपको ट्रस्ट हो जाएगा। देख लीजिए यहां पर आपको बताना है द एरोप्लेन इज फ्लाइंग, अब इनमें से कौन सा प्रीपोजिशन यूज होगा। तो देखिए दोस्तों द एरोप्लेन इज फ्लाइंग, अब एरोप्लेन जो है ना ये बादल से ऊपर उड़ रहा है, तो से ऊपर लेवल बताने के लिए, जैसे एरोप्लेन उड़ तो रहा ही आसमान में, लेकिन बादल से भी ऊपर, से भी ऊपर के रूप में जो है ना स्तर बताने के लिए, लेवल बताने के लिए अबव का यूज होता है। अब यहीं पर आप लोग देखेंगे तो इस, इसमें कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर इसमें भी अबव का यूज होगा, लेकिन नहीं, यही तो ग्रामर का खेल है प्रीपोजिशन का, इसमें जो है ना ओवर का यूज होगा। अब आप लोग कहेंगे कैसे, तो ये भी मैं आपको बता ही देता हूँ साथ ही साथ। देखिए ओवर का यूज इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर ऊपर के अर्थ में हुआ है, से ऊपर के अर्थ में नहीं हुआ है, यहाँ पर कंपैरिजन लेवल बताने के लिए नहीं हुआ है, केवल से ऊपर के अर्थ में हुआ है। और यहाँ पर जो हुआ है ये बादल से भी ऊपर के अर्थ में हुआ है, तब अबव का यूज हुआ, कंपैरिजन के लिए से भी ऊपर के अर्थ में, ठीक है ना। अब देखिए the light is too big to read, इसमें इन्फिनेटिव नॉन फाइनाइट वर्ब बताना है, तो टू रीड जो है इन्फिनेटिव और इन्फिनेटिव जो है ये नॉन फाइनाइट वर्ब का ही पार्ट है, तो टू रीड हमारा सही आंसर होगा। देखिए यहाँ पर रीड हुआ है, टू लगा हुआ नहीं है, तो बात वही है, ठीक है ना, कंफ्यूज नहीं होइएगा। देखिए दोस्तों, अगर आप और इंग्लिश की क्लासेस देखना चाहते हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के, प्रीपोजिशन के, तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको ऑल क्लासेस मिल जाएगी। और सिलेबस चेंज नहीं हुआ है, आप लोग पिछले साल के वीडियोस से भी तैयारी कर सकते हो, मैं आपके बेनिफिट के लिए बता रहा हूँ।